नमस्कार, एक बार पुनः हाजिर हूँ मैं एक नए पाम की वीडियो के साथ आपके ही अपने चैनल GO vlogs में। दोस्तों, मैं हूँ भास्कर आनंद डोभाल और आप देख रहे हैं हस्तरेखा का ये अंक मेरे साथ। एक सुंदर सी फीमेल हथेली मेरे सामने विवेचना के लिए आ रखी है। यहाँ पे एक चीज देखिएगा, थोड़ा ध्यान से देखिएगा। आपकी ये चंद्रमा है और चंद्रमा से एक हल्की रेखा आ रही है जो जीवन रेखा से मिल रही है और फिर ये रेखा यहाँ से बढ़ती हुई इस प्रकार से शनि क्षेत्र पे जा रही है। यही आपकी करियर और धन की रेखा है, यही आपकी भाग्य रेखा है, यही आपकी शनि रेखा है। यहाँ पे ये रेखा स्पष्ट तरीके से बता रही है कि जीवन काल के 45वें वर्ष से आपका भाग्योदय निखर कर आ रहा है। आपके जीवन में जो भाग्योदय की स्थिति आ रही है वो जीवन काल के 45वें वर्ष से आ रही है और जीवन में अपने घर का जो योग बन रहा है वो भी 45 से 48वें वर्ष के बीच में बनता हुआ दिखाई दे रहा है। निश्चित रूप से अगर आप कोशिश कर रहे हैं तो 45 से 48वें वर्ष के बीच में या तो घर बनकर तैयार हो जाएगा या इसका कार्य शुरू हो जाएगा, ये दिखाई दे रहा है। वहीं अगर हम नौकरी का मामला देखते हैं तो यहाँ पे जीवन काल के बयालीसवें वर्ष के मिडिल से अगर हम तिरतालीसवें वर्ष इसको माने तो 43 ईयर से जीवन में नौकरी में तरक्की के योग शानदार रूप में बन रहे हैं। तीसरी बात अगर हम यहाँ पे देखें, चूंकि 45वें वर्ष में भाग्योदय की स्थिति है, यहाँ पे अभी आपका जो है बृहस्पति है और आपका शुक्र है, दोनों अभी हल्के कमजोर है, ये बैलेंस अवस्था में लाने की जरूरत है। तो यहाँ पे बच्चे के जो योग बन रहे हैं वो भी आपके 43 ईयर के मिडिल से बनते हुए दिखाई दे रहे हैं। अगर आप इसकी तैयारी कर लें और भगवान से एक शानदार प्रार्थना कर लें, मन से प्रार्थना कर लें, निश्चित रूप से योग बनता हुआ दिखाई दे रहा है। अगर हम यहाँ पे स्वास्थ्य का मामला देखें तो आपकी हथेली में अगर आप इस जगह पे देखें तो यहाँ पे जाल बन रहा है और आपकी इस जगह पे भी अगर देखें आपका जो हार्मोनल सिस्टम है वो वीक अवस्था में यहाँ पे दिखाई दे रहा है। तो जीवन में स्वास्थ्य के बारे में उतार चढ़ाव आपका हमेशा बना रहेगा, ये स्पष्ट तरीके से यहाँ पे दिख रहा है।
आपने एक बहुत अच्छा प्रश्न किया है, जीवन में सुख शांति अच्छे से कब मिल जाएगी? देखिएगा, जब व्यक्ति का भाग्योदय होता है ना तो सुख और शांति तो जीवन में मिलती ही है, लेकिन आपके मणिबंध में अगर हम देखें तो तीन रेखाएँ उदयमान स्थिति में आ रही हैं। तो आगे अपने स्वास्थ्य का, अपने धन का और अपने ऐश्वर्य भोगने का सुख आपको ज़रूर मिलेगा। हाँ फोर्टी सिक्स ईयर से अगर हम देखें तो यहाँ पे स्पष्ट तरीके से दिखाई दे रहा है कि जीवन में जो सुख है, जो शांति है, वो बढ़ने वाली है। हाँ जीवन काल का जो बुढ़ापा काल है, छप्पनवें वर्ष के बाद का समय बहुत अच्छा रहेगा, आपकी हथेली स्पष्ट बताती हुई यहाँ पे नजर आ रही है। आप लिखती हैं, पति का काम कैसा रहेगा, वो उनको तरक्की कब मिलेगी? देखिएगा, पति का काम कैसा रहेगा, उनको तरक्की कब मिलेगी, ये उनकी हथेली से पता चलता है। लेकिन यहाँ पे आपका जो बृहस्पति है, जो आपका शुक्र है, उसके हिसाब से देखें तो 46 ईयर से आपको जो है बड़ा सुख मिलने वाला है, बड़ी शांति मिलने वाली है और भाग्योदय की स्थिति आपके जीवन में कदम रखने वाली है। आप लिखती हैं, मेरा विदेश जाने का कोई योग है कि नहीं? यहाँ पे हल्का यात्रा का योग यहाँ पे दिखाई दे रहा है, लेकिन प्रबल यात्रा का योग अभी नहीं दिखाई दे रहा है। यहाँ पे देखिएगा, यहाँ पे अगर हम देखें आपका अंगूठा, आपका अंगूठा बता रहा है कि जीवन में इकतालीसवें वर्ष के लास्ट तक, मानी बयालीसवें वर्ष से पहले तक, इस वर्ष तक आपको जीवन काल में जो संघर्ष चलता आ रहा है वो संघर्ष अभी भी रहेगा। और आप जल्दबाजी से बचें, भावनाओं में आकर बहुत बड़ा निर्णय इस वर्ष न लें और उतावले पर में बहुत ज़्यादा काम न करें, ये धन हानि को दिखा रहा है। अगर आप व्यापार इत्यादि चीज़ कर रहे हैं, व्यवसाय कर रहे हैं, तो बड़ा सोच समझ कर उसमें कदम रखें। और पार्टनरशिप की सोच रहे हैं तो इसको टाल दें। और एक बात का ध्यान रखें, खूब मेहनत के बाद ही इस वर्ष आपको धन आने की उम्मीद बनाएगा। खासकर जीवन में धन कमाने की स्थिति आपकी अगले वर्ष के मिडिल से यहाँ पे स्पष्ट और अच्छी दिखाई दे रही है, उसका इंतजार कीजिएगा। आपके जीवन में बयालीसवें वर्ष के मिडिल से चीज़ें ठीक होने बैठ जाएँगी। जीवन काल के पैंतालीसवें वर्ष से भाग्योदय की स्थिति आ रही है और जीवन काल के छप्पन वर्ष की आयु के बाद बहुत अच्छा समय आपका आ रहा है, ये आपकी हथेली बता रही है।
जैसे जैसे उम्र बढ़ेगी, पीठ का दर्द है, घुटने का दर्द है और कमर की प्रॉब्लम है, इसकी संभावना बढ़ रही है। तो थोड़ा योगा है, प्राणायाम है, इस चीज़ पे ध्यान दें तो चीज़ें ठीक रहेंगी। दूसरा, अगर हम यहाँ पे बात करें, आपकी हथेली में धीरे धीरे जाल बनता हुआ दिखाई दे रहा है। इस चीज़ को आपने रोकना है, क्योंकि जब भी हमारी हथेली में इस प्रकार का जाल बनता है तो ये सबसे पहले आपके मन पर, आपके मस्तिष्क पे प्रभाव डालती है। कहीं ना कहीं धीरे धीरे उलझन की स्थिति आने बैठ जाती है, कन्फ्यूजन क्रिएट होने बैठ जाती है और व्यक्ति दुविधा में आने बैठ जाता है। उसकी जो निर्णय लेने की ताकत है वो हल्के रूप में क्षीण होने बैठ जाती है। तो इस चीज़ को ठीक करने के लिए आपको जो है इसका उपाय करना है। दूसरा, इसका प्रभाव आपके स्वास्थ्य पे पड़ता है, चाहे वो शारीरिक स्वास्थ्य हो, चाहे वो मानसिक स्वास्थ्य हो, उसमें विकार आने बैठ जाते हैं। तीसरा जो इसका प्रभाव है वो आपके रिश्तों पे पड़ता है, चाहे वो दाम्पत्य जीवन का रिश्ता हो, चाहे वो परिवार का रिश्ता हो या कुटुंब का रिश्ता हो। उन रिश्तों का जो चरम सुख है उसके भोग में परिस्थितियां सामने खड़ी हो जाती हैं। और चौथा इसका जो प्रभाव है आपकी आर्थिक सेहत पे पड़ता है। आर्थिक रूप से अनबैलेंस की अवस्था आनी शुरू हो जाती है। और पांचवा इसका जो प्रभाव है आपकी जो डेवलपमेंट है, आपकी जो प्रोग्रेस है, उस पे पड़ता है। आपका जो सफलता का वास्तविक सफलता का स्तर है वो घटने बैठ जाता है। तो इन चीज़ों को ठीक करने के लिए आपको दिव्य योग ध्यान क्रिया का सहारा लेना है, ये मैं आपको लिख के दे रहा हूँ। यहाँ पे अगर हम देखें, ये उंगली पूरी तरह से झुकी हुई है आपकी मिडिल फिंगर की तरफ। धार्मिक भावनाएं बहुत अच्छी रहेंगी, ईश्वर में विश्वास बना रहेगा और अपने आराध्य के प्रति समर्पण की भावना भी बनी रहेगी। लेकिन यहाँ पे एक तिल भी है, ये थोड़ा सा आपके मान सम्मान को ठेस पहुँचा सकता है, तो इसलिए हर बृहस्पतिवार को भगवान बृहस्पति की पूजा जरूर करें, इससे चीज़ें ठीक हो जाएंगी, बहुत बड़ा कोई चीज़ नहीं होगा। ये उंगली सीधी खड़ी है, आप मेहनती बहुत ज़्यादा हैं, कर्म में विश्वास रखने वाले व्यक्तित्व है और कर्म में कभी भी कायरता नहीं आएगी, ये इस चीज़ को दिखा रही है। चीज़ें बहुत बेहतरीन हैं। ये उंगली पूरी तरह से झुक रखी है आपकी इस उंगली की तरफ, तो यश पाने की इच्छा रहेगी, नेम फेम पाने की इच्छा रहेगी और अपने कार्यों में विस्तार पाने की इच्छा रहेगी।
यहाँ पे ये इससे बड़ी है और इससे छोटी है। निश्चित रूप से आप यशस्वी होंगी, समाज में मान प्रतिष्ठा और यश पाने वाली जातिकाओं में एक होंगी और अपने जीवन में सफलता की प्राप्ति निश्चित तौर पे करेंगी सूर्य के कुदरती गुणों के कारण। आपका सूर्य आपका मदद करता हुआ दिखाई दे रहा है। ये उंगली सीधी खड़ी है, लेकिन इसके पहले पूर्व तक नहीं पहुँच पा रही है। तो मनी मैनेजमेंट में है, कागजों के रखरखाव में है और अकाउंटेबिलिटी में है, इसमें कमी रह सकती है। तो इस कमी को दूर करने के लिए यहाँ तक अगर आप नाखून बढ़ाएँ तो निश्चित ही आपको अच्छा फायदा होगा। एक सुखद जीवन जीने की चाह बनी रहेगी और सुखद जीवन जीने के लिए प्रयत्नशील व्यक्तित्व भी रहेगा, जो अच्छी चीज़ है। यहाँ पे हृदय की रेखा इस तरह से दिखाई दे रही है। धीरे धीरे आपकी महत्वाकांक्षाएँ बढ़ रही हैं, आप बहुत बड़ी महत्वाकांक्षी जातिका रहेंगी। आपकी सोच जीवन में बहुत आगे बढ़ने की रहेगी, आपकी इच्छा भी एक टॉप लेवल तक पहुँचने की रहेगी और इसके लिए एन केन प्रकारेण जो भी आपसे हो जाए आप करेंगे, ये दिखाई दे रहा है। मस्तिष्क रेखा भी आपकी बहुत अच्छा है, आपका बौद्धिक स्तर बहुत शानदार रहने वाला है और जिस भी फील्ड में आप काम करेंगे उस फील्ड में दिमाग का प्रयोग ज़्यादा करेंगे, विवेक का प्रयोग ज़्यादा करेंगे और इसका लाभ निश्चित तौर पे आपको प्राप्त होगा। हाँ, थोड़ा जीवन रेखा हल्की कटी कटी सी नीचे आ रही है, लेकिन परिवार के प्रति समर्पण की भावना रहेगी और कहीं ना कहीं यात्राओं का जीवन में लाभ होगा। दूसरों का सहयोग भी जीवन में आगे चलकर बहुत अच्छा मिलेगा और ऐसा भी आपको प्रतीत होगा कि आपके जीवन में भगवान की बहुत अच्छी कृपा है। आपके अंदर जो अच्छी प्रतिभा है, जो तीव्र बुद्धि है, उसको इम्प्लीमेंट करने के लिए प्लेटफॉर्म मिल जाएगा, जिससे आपका व्यक्तित्व शानदार स्थिति में उभर कर आएगा। अच्छी राइटिंग स्किल्स के साथ साथ लीडरशिप के गुणों में वृद्धि होती हुई यहाँ पे दिखाई दे रहा है और इसका फायदा भी आपको अच्छा होने वाला दिख रहा है। शुक्र का पर्वत अगर देखें, इसमें वर्टिकल रेखाएँ उभर रही है। अपने कार्य के प्रति जुझारूपन रहेगा, जिस कार्य को हाथ में ले लेंगे जब तक पूरा नहीं होता है तब तक छोड़ेंगे नहीं और इसका लाभ प्राप्त करेंगे। शुक्र आपका उभरता हुआ दिख रहा है। इस शुक्र के कारण अपने को मेंटेन रखना, अपनी पर्सनालिटी पर ध्यान देना, अपने को सज संवार कर रखना, ये चीज़ें ज़्यादा रहने वाली हैं।
नई चीज़ों के प्रति रुझान रहेगा, चाहे नए प्रकार का फैशन हो, नई प्रकार के कपड़े हों या मार्केट में नई प्रकार की चीज़ें हों। भौतिक सुख सुविधाओं की तरफ बहुत ज़्यादा आकर्षण रहेगा, चाहे लग्जरी जीवन हो या अल्ट्रा लग्जरी जीवन हो। अभी ये थोड़ा फूला हुआ और थोड़ा लकीरों से ग्रसित है, तो किसी चीज़ को लेके बहुत ज़्यादा सोच रही है, चिंता भी कर रही है, बहुत ज़्यादा मेहनत कर रही है, बहुत ज़्यादा परिश्रम कर रही है, लेकिन आपकी दृष्टि से देखें अभी पूर्णता नहीं आई है। लाख प्रयास करने पर सारे साधन होने के बावजूद भी जो सुख की वास्तविक अनुभूति होनी चाहिए वो सुख और शांति की अनुभूति नहीं हो रही है। कोई ना कोई चीज़ मन के अंदर खटकती हुई दिखाई दे रही है जो चिंताएं पैदा कर रही है। तो इस चीज़ को ठीक करने के लिए आपको दिव्य योग ध्यान क्रिया जरूर करनी है। निम्न मंगल अगर हम देखें तो निम्न मंगल में कुछ रेखाएं हैं जो उलझन की स्थिति, कंफ्यूजन की स्थिति और दुविधा की स्थिति यहाँ पे क्रिएट कर रही है और जो आपकी निर्णय लेने की ताकत है उसको थोड़ा सा छीण करने की कोशिश कर रही है। मैं दिव्य सूर्य क्रिया दे रहा हूँ, उसमें मंगल का उपाय दूंगा, उसको जरूर करिएगा। ऊपरी मंगल आपका अच्छा है, एनर्जेटिक स्वभाव दे रहा है और पराक्रम अच्छा दे रहा है। यहाँ पे आपका बृहस्पति थोड़ा नीचे की तरफ खिसक रहा है, परिवार को लेके थोड़ी सी चिंताएं और हल्की परेशानियां अभी एक डेढ़ साल तक बनी हुई रहेंगी, इसकी ओर इशारा कर रहा है, लेकिन आगे के लिए बहुत शानदार है। आगे के लिए बता रहा है कि मान सम्मान प्रतिष्ठा बहुत अच्छी रहेगी और चाहे सड़क का किनारा हो चाहे महलों की ऊंचाई हो, आपको बहुत अच्छा जो है प्रतिष्ठा और यश मिलेगा। खास करके शिक्षा का क्षेत्र हो, इंजीनियरिंग का क्षेत्र हो, चिकित्सा का क्षेत्र हो, मैनेजमेंट का क्षेत्र हो या वाणिज्य का क्षेत्र हो, कानून का क्षेत्र हो, इन क्षेत्रों में अगर आप काम कर रही हैं या काम करने की सोच रही हैं तो आगे चलकर तिरतालीसवें वर्ष के मिडिल तक अगर आप देखेंगे तो इसमें पदोन्नति होने की संभावना है, तरक्की होने की संभावना दिखाई दे रही है। मेहनत करें, बहुत अच्छी तरक्की मिलेगी। वैसे भी जीवन काल के पैंतालीसवें वर्ष से भाग्योदय है तो चिंता करने की जरूरत नहीं है। शनि की अगर देखें तो कभी-कभी बेवजह की चिंताएं दिखाई दे रही है या कुछ ना कुछ ऐसी वजहें दिखाई दे रही है जो चिंता का कारण बन रही है। दिव्य योग ध्यान क्रिया जरूर करें। आपका अगर हम सूर्य की स्थिति देखें तो धीरे से यहाँ पे मछली का चिन्ह बन रहा है, लेकिन अभी पूर्ण नहीं हुआ। कम से कम ढाई वर्षों के बाद इसके परिणाम मिलेंगे। अपने कार्यों में प्रसिद्धि की प्राप्ति होगी, धन में जो आर्थिक स्थिति है वो मजबूत हो जाएगी। लेकिन अभी सूर्य कमजोर है, जिसके कारण जितना प्रयास आपके द्वारा किया जा रहा है, उन प्रयासों में सफलता नहीं दिखाई दे रही है। जो मेहनत आप कर रहे हैं, जो परिश्रम आप कर रहे हैं, उसका जो पूरा श्रेय है, जो पूरा क्रेडिट है, वो आपको नहीं मिल पा रहा है। जो क्वालिटी आपके अंदर है, जो योग्यता आपके अंदर है, उस तरह से चीज़ें उभर कर नहीं आ पा रही है, निखर के नहीं आ पा रही है। तो इसके लिए दिव्य सूर्य क्रिया जरूर करें। छोटा काम भी करेंगे तो नेम फेम पाने की इच्छा ज़्यादा रहेगी। थोड़ा सा हरी सब्जी है, हरे फल हैं, हरी दालें हैं, इसका ज़्यादा से ज़्यादा प्रयोग करें। हम अगर चंद्रमा की बात करते हैं तो चंद्रमा अभी वीक है आपका, जिसके कारण कभी-कभी मन गड़बड़ रह सकता है, मानसिक परेशानी से ये ग्रसित रख सकता है और ढाई वर्षों तक इसका प्रभाव रहेगा। कभी-कभी भावुक बहुत ज़्यादा हो सकते हैं या इमोशनली बहुत ज़्यादा परेशान भी हो सकती हैं। कभी हो सकता है इसकी वजह से मन कमज़ोर रहे, कार्यों में मन नहीं लगे, मन उचाट रह सकता है, मन भटक सकता है, मन व्याकुल सा रह सकता है। और मन से सीधा जुड़ा हुआ होता है हमारा डाइजेस्टिव सिस्टम। यदि मन ठीक नहीं रहेगा तो निश्चित रूप से आपको अपने पेट का ध्यान रखना होगा, शरीर के हार्मोनल सिस्टम का ध्यान रखना होगा। ऐसे में नींद आने में भी दिक्कतों का सामना व्यक्ति को करना पड़ता है। तो इसको ठीक करने के लिए मैं ऑडियो के माध्यम से आपको जो है उपाय दे रहा हूँ। निश्चित रूप से चाहे स्वास्थ्य का मामला हो, चाहे आरोग्य का मामला हो, चाहे तंदुरुस्ती का मामला हो, छियालीसवें वर्ष से चीज़ों में सुधार आ रहा है, बेहतरीन स्थिति आती हुई दिखाई दे रही है। धन और संपत्ति का मामला भी देखें तो 46 से 48 के बीच बहुत शानदार स्थिति आती हुई दिख रही है। आपको अपने स्वास्थ्य का, अपने धन का और अपने ऐश्वर्य भोगने का सुख भी अपने जीवन काल में अच्छा मिलेगा, ये भी दिखाई दे रहा है। थोड़ा लेट चीज़ें मिल रही है लेकिन ठीक मिल रही है। अब देखिएगा, तीन चीज़ें आपको करनी है। एक तो आपको सबसे पहले वनस्पति स्नान करना है। आप रोज स्नान करती हैं लेकिन आपके जीवन में उलझन न रहे, कंफ्यूजन न रहे, दुविधा न रहे, आपके कार्यों में ज़्यादा अड़चन ना आए, इसके लिए आपने वनस्पति स्नान करना है। दूसरा, वनस्पति स्नान करने के बाद आपको दिव्य सूर्य क्रिया करेंगे।
दिव्य सूर्य क्रिया क्यों करेंगे? देखिएगा, आपके जो शारीरिक चक्र हैं वो इस प्रकृति में निहित भगवान सूर्य के चक्रों के साथ परस्पर तालमेल में नहीं है, जिसके कारण चीजें अस्त व्यस्त दिखाई दे रही हैं, अनबैलेंस दिखाई दे रही हैं। तो उनको बैलेंस में लाने के लिए आप दिव्य सूर्य क्रिया करेंगे, उससे आपके कार्यों को विस्तार मिलेगा, आपको यश की प्राप्ति होगी और सौभाग्य में वृद्धि होगी। दिव्य योग ध्यान क्रिया करने के बाद आप निश्चित ही एक प्रकार का प्राणायाम है दिव्य योग ध्यान क्रिया। दिव्य सूर्य क्रिया करने के बाद आप दिव्य योग ध्यान क्रिया करेंगे, इससे चीजें बेहतर होती जाएंगी। बस ये तीन चीजें आपको अपने जीवन में सफलता की स्थिति में पहुंचा देंगी। देखा जाए तो मैंने आपकी हथेली का पूरा विश्लेषण करके आपको बता दिया है। उपाय में विधिवत तरीके से लिख करके और ऑडियो के माध्यम से भेज रहा हूं, आप करने की कोशिश करें, बहुत अच्छा लाभ आपको प्राप्त होगा। इस वीडियो में बस इतना ही। एक नई वीडियो के साथ पुनः उपस्थित होऊंगा, तब तक के लिए नमस्कार।